तो दोस्तों, धमाकेदार एक्शन, बेहतरीन स्टोरी और शानदार विजुअल से सजी हुई यंग टाइगर Jr NTR की फिल्म Devara आज अपना पहला हफ्ता इंडियन बॉक्स ऑफिस के साथ साथ दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर खत्म कर रही है। लेकिन दोस्तों, आज अपने सातवें दिन के कलेक्शंस के साथ ही ये कंफर्म हो चुका है दोस्तों कि Jr NTR की ये फिल्म दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर 500 करोड़ रुपए के आंकड़े को पार करने वाली तेलुगु सिनेमा की one of the biggest blockbuster बनने वाली है। जी हां दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फिल्म Devara के सात दिनों के इंडियन और world wide box office collections के बारे में और जानेंगे कि इस फिल्म ने किन किन फिल्मों के रिकॉर्ड्स को आज ब्रेक किया है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैन ऑफ मासेस यानी कि Jr NTR की एक बेहतरीन एक्शन थ्रिलर फिल्म है Devara, जिसे कि दो पार्ट में बनाया जाना है। पहला पार्ट दोस्तों ऑलरेडी ऑडियंस को इतना ज्यादा पसंद आया कि इस फिल्म ने दोस्तों दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर ऐतिहासिक कमाई कर ली। Jr NTR की शानदार एक्टिंग, उनकी पावरफुल परफॉर्मेंस के साथ साथ उनका जबरदस्त एक्शन और Saif Ali Khan के साथ उनका जो फेस ऑफ है वो फिल्म में काफी गजब दिखाया गया है। पहला इंटरवल तो दोस्तों फिल्म में शानदार है ही, लेकिन दोस्तों क्लाइमैक्स भी ऑडियंस के रोंगटे खड़े करने के लिए काफी है। यही वजह है दोस्तों कि कोरतला शिवा के डायरेक्शन में बनने वाली इस एक्शन थ्रिलर फिल्म ने इंडियन बॉक्स ऑफिस के साथ साथ दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर पहले ही दिन हिस्टोरिकल ओपनिंग ली और दोस्तों इससे ही आप अंदाजा लगा सकते हैं कि Jr NTR का जो स्टारडम है वो इंडियन बॉक्स ऑफिस पर और दुनिया भर में कितना ज्यादा है। अपने पहले ही दिन एक सौ बहत्तर करोड़ रुपए की हिस्टोरिकल ओपनिंग लेने वाली Devara ने दोस्तों अपने पहले दिन हिंदी में भी आठ करोड़ रुपए की नेट कमाई की, जो कि वन ऑफ the biggest है। और इस साल जहां बॉलीवुड के बड़े बड़े सुपरस्टार्स दो, तीन और चार करोड़ रुपए की ओपनिंग दे रहे हैं, तो वहीं दोस्तों Jr NTR की इस दूसरी पैन इंडिया फिल्म ने ही आठ करोड़ रुपए की ओपनिंग दे दी। बात की जाए दोस्तों इस फिल्म के अगर अब तक के टोटल कलेक्शंस की, तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Devara के मेकर्स की तरफ से यह ऑफिशियल स्टेटमेंट आ चुका है कि इस फिल्म ने तीन दिनों में तीन सौ चार करोड़ रुपए की शानदार कमाई दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस से की। इंडियन नेट बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म का जो हिंदी में कलेक्शन था वो तीन दिनों का उनतीस करोड़ रुपए का रहा, जो कि वन ऑफ the best है। लेकिन अगर बात की जाए यहां पर इस फिल्म के वीकडेज के कलेक्शंस की, तो दोस्तों बताते चले आपको कि अपने शुरुआती तीन दिनों के बाद इस फिल्म ने अपने चौथे दिन दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर बाईस करोड़ रुपए की शानदार कमाई की। अपने पांचवें दिन दोस्तों इस फिल्म के जो कलेक्शंस थे वो लगभग बीस करोड़ रुपए के आंकड़े को टच करने में कामयाब रहे और इन बीस करोड़ के साथ ही दोस्तों ये फिल्म तीन सौ चौवालीस करोड़ रुपए की कमाई पांच दिनों में कर चुकी थी। लेकिन दोस्तों कल गांधी जयंती के मौके पर इस फिल्म के कलेक्शंस में जो उछाल हिंदी, तेलुगु, तमिल, कन्नड़ और मलयालम भाषा में देखने को मिला है, उतनी ही अच्छी कमाई दोस्तों इस फिल्म ने ओवरसीज बॉक्स ऑफिस पर भी की है। जी हां दोस्तों, आप सभी को बताते चलें कि कल इस फिल्म ने इंडियन बॉक्स ऑफिस पर जहां अपने छठे दिन लगभग 26 करोड़ रुपए की कमाई नेट बॉक्स ऑफिस पर और लगभग 32 करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई ग्रॉस बॉक्स ऑफिस पर की है। तो वहीं दोस्तों दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म 35 करोड़ रुपए के आंकड़े को टच करने में कामयाब रही है। इन 35 करोड़ के साथ ही दोस्तों इस फिल्म का जो टोटल कलेक्शन है वो दुनिया भर में तीन सौ उनासी करोड़ रुपए के आंकड़े को टच करने में कामयाब रहा। और दोस्तों इन तीन सौ उनासी करोड़ के साथ ही Jr NTR की ये फिल्म इस साल की बिगेस्ट ग्रॉसर फिल्मों के लिस्ट में शामिल हो चुकी है और टॉप फोर की लिस्ट में आ चुकी है। इस फिल्म ने दोस्तों ऋतिक रोशन की फिल्म फाइटर के लाइफ टाइम कलेक्शन को दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर बीट कर दिया है। लेकिन अगर बात की जाए सिर्फ हिंदी की तो दोस्तों बताते चले आपको कि हिंदी बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म ने जहां अपने पहले दिन आठ करोड़ रुपए की कमाई की थी, तो वहीं दोस्तों अपने दूसरे और तीसरे दिन के कलेक्शंस के साथ ही उनतीस करोड़ रुपए कमा लिए थे। अपने चौथे दिन दोस्तों इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर काफी स्ट्रॉन्ग होल्ड किया और कमाए चार करोड़ चालीस लाख रुपए। पांचवें दिन भी दोस्तों इस फिल्म के जो कलेक्शंस थे उसमें काफी अच्छा होल्ड देखने को मिला। यहाँ की दोस्तों इस फिल्म ने अपने पांचवें दिन हिंदी नेट बॉक्स ऑफिस पर ग्रोथ दिखाई और कमाए चार करोड़ अस्सी लाख रुपए। लेकिन दोस्तों ये फिल्म कल अपने छठे दिन भी हिंदी बॉक्स ऑफिस पर काफी अच्छा ट्रेंड करने में कामयाब रही और दोस्तों गांधी जयंती के मौके पर इस फिल्म ने हिंदी बॉक्स ऑफिस पर साढ़े छह करोड़ रुपए के आंकड़े को टच किया है। इन साढ़े छह करोड़ रुपए के साथ ही दोस्तों इस फिल्म का इंडियन नेट बॉक्स ऑफिस पर हिंदी में जो कलेक्शन है वो पैंतालीस करोड़ रुपए के आंकड़े को छूने में कामयाब रहा और इन पैंतालीस करोड़ के साथ ही दोस्तों ये फिल्म इस साल टॉप टेन हिंदी फिल्मों की लिस्ट में शामिल हो चुकी है। लेकिन अगर बात की जाए इस फिल्म के आज यानी कि अपने सातवें दिन की, तो दोस्तों बताते चले आपको कि आज की इस फिल्म की advance booking Hindi box office पर चालीस लाख रुपए की है। यह फिल्म दोस्तों आज मॉर्निंग से ही हिंदी में अपने चौथे दिन की ही तरह ट्रेंड कर रही है और इस फिल्म के आज के भी कलेक्शंस लगभग तीन करोड़ अस्सी लाख रुपए के आंकड़े को टच कर रहे हैं। इन तीन करोड़ अस्सी लाख के साथ दोस्तों इस फिल्म का जो टोटल कलेक्शन होगा वो हिंदी बॉक्स ऑफिस पर अड़तालीस करोड़ अस्सी लाख रुपए का हो चुका होगा। World wide box office collections की बात की जाए तो दोस्तों ये फिल्म आज दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर लगभग पंद्रह करोड़ रुपए के आंकड़े को टच कर रही है, जिससे कि इस फिल्म का टोटल दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर तीन सौ चौरानवे करोड़ रुपए का हो चुका होगा। दोस्तों बताते चले आपको कि Jr NTR की इस फिल्म का बजट दो सौ करोड़ रुपए का था और इस फिल्म को हिट होने के लिए साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए की कमाई करनी थी। फिलहाल में दोस्तों इस फिल्म को जिस तरह से ऑडियंस पसंद कर रही है, यह फिल्म दोस्तों इस साल पांच सौ करोड़ के क्लब में शामिल होने वाली Jr NTR की one of the biggest grosser तो बनेगी ही। साथ ही साथ दोस्तों इस साल स्त्री टू और कल्कि के बाद सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म भी बनेगी। इस फिल्म ने इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अब तक तो कई सारी बड़ी फिल्मों के रिकॉर्ड्स को तोड़ा ही है, लेकिन दोस्तों थलापति विजय की film the greatest of all time के रिकॉर्ड्स को बीट करते हुए ये फिल्म पांच सौ करोड़ के क्लब में शामिल होने वाली इस साल की तीसरी बड़ी ग्रोसर बनेगी। आपको दोस्तों क्या लगता है, क्या Jr NTR की इस फिल्म का कलेक्शन पाँच सौ से साढ़े पाँच सौ करोड़ रुपए के आंकड़े को छू पाएगा या नहीं? हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और दोस्तों बॉक्स ऑफिस बॉलीवुड और साउथ से जुड़ी सभी बड़ी अपडेट्स के लिए आपके अपने चैनल Review Bazaar को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।